दोस्तों, एक अफवाह इस समय चल रही है कि 22 दिसंबर को पीसीएस प्रीलिम्स होगा कि नहीं होगा, और हो सकता है कि आयोग जो है इसकी डेट आगे पोस्टपोन करे। सो ऐसी किसी भी अफवाह पर ध्यान ना दें। 22 दिसंबर मतलब 22 दिसंबर, आयोग कोई जोकर नहीं है और पहले ही काफ़ी कॉमेडी हो चुकी है आयोग के साथ में। आयोग के जो खुद के क्रियाकलाप हैं वो इतने वर्ष रहे हैं जिसकी वजह से आयोग को अपने डिसीजंस वापस लेने पड़े। और आप समझिए कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी को अपने डिसीजंस वापस लेने पड़ रहे हैं, दैट मीन्स कि उसकी खुद की कोई क्रेडिबिलिटी है नहीं, ठीक है। और वैसे भी हम लोग जानते हैं कि वाकई कोई क्रेडिबिलिटी नहीं है आयोग की, जितना अभी सारी चीज़ें आयोग ने करी हैं और जो चीज़ें हो रही हैं लगातार, ठीक है। सो कोई क्रेडिबिलिटी तो बची नहीं है आयोग की। तो अब ये दोबारा से अपने डिसीजन को वापस ले लें कि 22 दिसंबर को कहें कि नहीं हमें सेंटर नहीं मिल पाए और सेंटर नहीं मिलने की वजह से एग्जामिनेशन कंडक्ट हम नहीं करा पाएंगे। अगर ऐसा होता है तो ये शायद आयोग के इतिहास में सबसे बड़ा ब्लेंडर होगा कि इंस्टेंटली नोटिस देने के बाद, तारीख देने के बाद और फिर उससे विड्रॉ कर जाना। मुझे नहीं लगता पॉसिबल है, किसी भी हालत में पॉसिबल नहीं है। न्यूज़पेपर के माध्यम से अगर आप ये न्यूज़ देख रहे हैं कि भाई सेंटर्स की कमी पड़ रही है, इतने सेंटर्स और चाहिए, कैसे क्या होगा, तो एसओपी में चेंज करेंगे, कैसे भी करेंगे, लेकिन करना तो इन्हें पड़ेगा ही, ठीक है, वरना ये एकदम जो है। तो इस बात से तो एकदम आप निश्चिंत रहिए कि ये जोकरी दोबारा नहीं होगी आयोग की तरफ से। एग्जामिनेशन आपका 22 दिसंबर में ही कंडक्ट होगा। अब दूसरी चीज़ क्या है, सो अब दिन बहुत कम बचे हैं, मतलब 30-32 दिन के आसपास आप समझ लो, इतने ही दिन बचे हैं और इन्हीं दिनों में आपको प्रिपेयर करना है। अब दो तरीके हैं, या तो आप हार्ड वर्क करें, और हार्ड वर्क कितना करेंगे, टाइम के हिसाब से ही तो कर पाएंगे ना, जो टाइम लिमिट है उसी के हिसाब से कर पाएंगे। दूसरी चीज़, आप स्मार्ट वर्क करें। स्मार्ट वर्क क्या हो सकता है, प्रीवियस ईयर जितने पेपर्स रहे हैं सारे क्वेश्चंस आप कवर अप करें। सो एक ही बुक है और मुझे लगता है ऐसा शायद ही कोई स्टूडेंट हो UPPCS की तैयारी करने वाला या फिर समीक्षा अधिकारी की तैयारी करने वाला जिसको ना पता हो कि घटना चक्र से बेहतर सोर्स कोई नहीं है। प्रीवियस ईयर कोई भी पेपर उठा के देख लो, आप उसके क्वेश्चंस मिला के देख लो घटना चक्र की समरी से, चाहे वो क्वेश्चंस के अंदर दे रखी हो, चाहे उनके समरी जो चैप्टर नोट्स है उसमें दे रखी हो, सारे क्वेश्चंस मतलब ऑलमोस्ट 80 से 90% क्वेश्चंस आपको वहाँ पे मिल जाएंगे। आपको 150 में से 150 नहीं करने हैं, ठीक है, और आप कर भी नहीं पाएंगे। ये मतलब एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी एक आध कोई होता है जो 150 में से 150 शायद वो भी नहीं कर पाता, मतलब 140 प्लस जाता है, ठीक है। सो आपका जो टारगेट है वो क्या है कि भाई कट ऑफ क्लियर हो, मेंस के लिए आप एलिजिबल हो पाएँ। तो ज़रूरी क्या है, ज़रूरी ये है कि आप वो सारी चीज़ें कवर अप करें जिसके माध्यम से आप वहाँ तक पहुँच पाएँ। अब जैसा मैंने बताया स्मार्ट वर्क और हार्ड वर्क। हार्ड वर्क वाले क्या करेंगे कि बुक उठाएंगे कि हमने तो हार्ड कॉपी ली हुई है घटना चक्र की, और मैं 900 पेजेस की बुक जो है, अगर मैं इंडियन हिस्ट्री की बात कर रहा हूँ, पॉलिटी की साढ़े चार सौ, पाँच सौ पेजेस की है, ज्योग्राफी करीब 800 पेजेस की है, मैं ये फटाफट जो है मल्टीपल टाइम्स रिवाइज कर लूँगा, वो पढ़ने बैठ जाएगा। 3 दिन बाद क्या होगा, वो देखेगा कि यार मुश्किल से मैं 50 पन्ने 60 पन्ने ही पढ़ पाया हूँ और उसमें भी अभी रिवीजन करना बाकी है। सो ये तो रहा हार्ड वर्क वालों की कहानी। और दिन जैसे जैसे चढ़ते चले जाएंगे और कम होते चले जाएंगे, आपको ये लगेगा कि यार तैयारी तो हो नहीं पा रही है और ऐसे तो पॉसिबल नहीं हो पाएगा। फिर एकदम जो है सिचुएशन मतलब आपके एकदम अगेंस्ट चली जाएगी और आप जो है एक तरीके से ना छोड़ देना कि अरे हटाओ यार अब नहीं हो पाएगा, 2025 के लिए तैयारी करेंगे। सो अगर ये थॉट आपके दिमाग में आ रहा है और अगर आपको लगता है कि ये चीज़ हो रही है जो मैं बता रहा हूँ वही चीज़ हो रही है, रुक जाओ यहीं पे, ठीक है। घटना चक्र, पूर्वावलोकन, इंडियन हिस्ट्री और पॉलिटी की समरी आप ले सकते हो। हिंदी वर्जन तैयार है, इंग्लिश में भी तैयार नहीं है, ठीक है, तो इंग्लिश वाले थोड़ा वेट कर सकते हैं। ये दो सब्जेक्ट मिला के, जब मैं हिस्ट्री और पॉलिटी की बात कर रहा हूँ, दो सब्जेक्ट मिला के तकरीबन तकरीबन 50 क्वेश्चन के आसपास कवर कर लेंगे, ठीक है। मतलब अगर हम करंट के साथ भी इसको एसोसिएट कर दें, ठीक है। इसके अलावा करंट अफेयर्स आपको पढ़ना है, ज्योग्राफी आपको पढ़नी है, तो ये चार सेक्शन हैं जो आप मेरे साथ कर सकते हो कवर, और जिसके बेस पर प्री आपका क्लियर हो जाएगा, ठीक है। कैसे क्लियर हो जाएगा, इन चारों सब्जेक्ट्स की बात करूं तो ऑलमोस्ट 80 से 90 परसेंट पेपर जो है वो आपका हो जाएगा, मतलब 80 से 90 परसेंट परसेंट नहीं क्वेश्चन, ठीक है, मतलब 90 क्वेश्चन के आसपास। अगर ज्योग्राफी की बात करो कि 20 से 25 क्वेश्चन ज्योग्राफी की, करंट अफेयर्स की 30 क्वेश्चन, 30 से 35 क्वेश्चन, इंडियन हिस्ट्री के 25 क्वेश्चन के आसपास, पॉलिटी के आपके 15 से 20 क्वेश्चन के आसपास, ठीक है, या फिर पॉलिटी और हिस्ट्री मिला दो तकरीबन 50 क्वेश्चन। इस तरीके से आप देखो तो 90 क्वेश्चन तो आराम से, इतने क्वेश्चन तो आपके पास रहेंगे जो आप ईजिली सॉल्व कर पाओगे। और घटना चक्र जो आप पढ़ना चाहते हो, मल्टीपल टाइम्स रिवाइज करना चाहते हो, वो समरी पीडीएफ के माध्यम से कर सकते हो। ये है स्मार्ट टेक्निक। अब ये मेरा मेरा वीडियो जितने ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट्स तक पहुंचेगा उनको इस बात का बेनिफिट होगा, और जो लोग नहीं शेयर कर रहे हैं या फिर बीच में देखना छोड़ दिए हैं वो शायद सिर्फ वीडियोज़ ही देखना चाहते हैं, मतलब वो सिर्फ जानना चाहते हैं कि एग्जामिनेशन कब होगा कब नहीं होगा, और उनको एग्जैक्टली एग्जाम नहीं निकालना, ये मुझे लगता है, ठीक है। और जो अभी तक मेरे साथ बने हुए हैं इस वीडियो में वो वाकई समझ रहे हैं कि जो चीज़ मैं बता रहा हूँ वो कितनी कारगर है, और सिर्फ उसी की हेल्प से इस तीस दिनों के अंदर आप जो है एग्जामिनेशन क्लियर कर सकते हो। बहुत सारे कोर्सेज आप देख रहे होगे यूट्यूब पर जिस पे आपको बताया जा रहा होगा तीस दिन के अंदर हम एग्जामिनेशन निकलवाएंगे, और वो पूरा पूरा मटेरियल जो पूरे साल का है वो आपको पकड़ा देंगे और कहेंगे पढ़ लो, ठीक है, और उसमें भी फॉन्ट साइज छोटा कर देंगे, यानी कि मल्टीपल पेजेस हैं, मतलब डेढ़ हज़ार दो हज़ार पेजेस आपको दे दिए कि भैया इसको पढ़ लो, ठीक है, जो प्रैक्टिकली पॉसिबल नहीं है, ठीक है। मैं आपको वो चीज़ बता रहा हूँ जो प्रैक्टिकली पॉसिबल है, और चीज़ें एकदम अरेंज्ड होनी चाहिए, सिस्टमेटिक होनी चाहिए, ताकि जब आप पढ़ें तो एक फ़्लो में पढ़ते चले जाएं। एक बार पढ़ने के बाद जब नेक्स्ट रिवीजन की बारी आए तो वो रिवीजन पहली बार अगर आपको एक घंटा लगा पढ़ने में, दूसरी बार आपको दस मिनट लगे, थर्ड रिवीजन में वो पाँच मिनट लगे, फोर्थ रिवीजन में भी पाँच मिनट लगे। इस तरीके से आपका पूरा कंटेंट होना चाहिए। कंटेंट ऐसा नहीं होना चाहिए कि कंटेंट ही कंटेंट है और सिस्टमेटिक नहीं है और हर बार पढ़ने पर आपको उतना ही टाइम लग रहा है, ठीक है। सो अगर ऐसी किसी भी कंटेंट में उलझे हुए हो और अभी भी जितना मैंने आपको बताया कि अगर आप घटना चक्र की हार्ड बुक अब पढ़ने बैठे हो तो नहीं हो पाएगा, ठीक है। समरी बेहद ज़रूरी है। Nine zero two seven two eight one three seven six इस नंबर पर व्हाट्सएप और TELEGRAM के माध्यम से मुझसे जोड़ सकते हो। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और इस वीडियो के मैसेज सेंटर में मैंने आपको नंबर दिया हुआ है, वहाँ पर मुझसे संपर्क कर सकते हो, ठीक है। चलिए, थैंक यू सो मच, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय।